कि students अब functional groups की बात करेंगे और या नहीं compound करेंगे so functional group एक compound के functions को या properties को impart करना है और यह आप दोर पे double bond हो सकता है या यह group of atoms भी हो सकते है जो के उस particular compound की properties उसकी reactivity उसकी solubility इसका color या other properties यह वह इंकर्पूरेट करना है उसकी बजा सके और आप दोर पर और या लेकल आउसकी फैंली है उसमें या इसका homolog सीरी बात है उसमें यह functional group है वो फूरी फैंली मेंगे एक ही functional group मुझी बात करें जैसे के हमारे पास की double bond है तो यह double bond रहा है वो किन फैंली इसमें बात करूगा अलकीन है तो इसका जो functional group है वो double bond है इसकी जो reactivity है वो इसमें पाई एक्ट्रों तो इसी तरह से triple bond जो है उसमें जो हमारे का स्वैंवी होकी बेंटे इस हरी काईं और इसमें carbon और carbon के तरह में triple bond है इस कुछत क्सट्रेथिपल खां जो कि मुड़ीज ऑसका इसका जो अट्रों आंज हो यह functional group जो है को specific family, जिसको नोब, alkyl, halides, वी कहने है, को रिप्रेज़त कहने और जरेनल पांटर नेरी सकता हम आगाह से और एक हम आपके लिगेंड तो एक अगमगुंग दिना पके पर प्राम्ट वोगत थिल गरते हैं यह ब्रोन है, यह एक्स जो है वह फलोरीन, कलोरीन, बरोमीन या आयोडीन से कोई भी में बेट बादिक्स है, OH रेप्रेजेंट करता है, अलकोहल को, अगर यह ओपन चेन कंपाउंड है, और अगर यह अरोमेटिक्स है तो यह उनमें, यह OH पुटर में के फिनोली को अंशने को के रादिक्स है, तो अलकोहल में बेसल पर अलकायल ग्रूप के साथ, OH फर्ज्वर्स आपकेंट के स, OH पुटर अलकोहल, Oxy 2, H5, OH पुटर अलकोहल, और पजर यह बैंजीन बिंग है और उसके साथ भी अवजब लगा हुआ है तो यह बैंजीन के लावा अगर कोई साइकलिक सिस्टम भी है और इसके साथ अगर यह बैंजीन नहीं है और इसके साथ अगर यह बैंजीन लगा हुआ है तो यह शाइकलिक अलकोहल होगी, यह नहीं, अलकोहल ही कालाएगी तो अलकोहल है उनमें, OH ग्रॉप जो है वो कालबचें के साथ एक शाइक्ट करना है, नेक्स जो है वो NH2 है और NH2 जो है यह यह प्रिप्रेजट करता है, अमाइन्स को, और अमाइन्स जो है, इनमें, प्रेट से आरकास जर्रली यह आर NH2 या इजमपल के तौर के लिए यह नेट से प्रिप्रेज़ के CH3, NH2, मिथाइल अमाइन्स Cn group, cyanide group, यह इसको, nitribe करते है तो, और अमाइन्स जो है, CH3CN है, यह इसको, nitribe करते है तो, और अमाइन्स जो है, CH3CN है, यह इसको, that will be methyl cyanide, यह इसको, nitribe करते है यह इसको, nitro group, I am going to another functional group so, यह जर यह, यह, जर ऑन्दी नाई्टर नाई्स के लाएं अगर यह इसको, CH3CN के साथ, जो नाई्टर आख जाएं जो नाई्टर गाते हैं अगर यह इस पैंजीन के साथ नाई्स जो है तो इसको, उच्छीए इसको आख जोगए anyone इसके बाद यह SH है इसको आप OH के साथ रिलेट करें कि अक्सीजिन की बहुती है सल्फर आ गया है तो इसको जर्णली जर्णा है वो मर्केप्टो अक्शन ग्रोपी कहते है इसको जर्णा है वो सल्फर की बज़ा से थायोल भी कहा जाता है इसको जर्णा है एक्शमपल के तौर प्रेलर से यह माने पास CHD SHFN थायोल होगा यह फैमली में SHFN परक्शन है सिमिलरली डबल बॉर्ण एंगे जर्णा है वो आई के साथ इसको इमेंस इसको आपके ने पर जहां पर अगर यहां पर यह CH2 डबल बॉर्ण और NH एक्शमपल पी कार्बणा यह गरूप कहते हैं उसमें भी केटोनिक की फैमली दुमाने पास को यह फिर केटोन हैं और एक्शमपल के तzw. में ऑक्पर अगर हम बाद करें तो मिया कैसा किस कार्मक के दोनों तरफ ड़ों पे से रिए हैं तो चिटोन में दोनों तरफ कार्बोन अस होग है पहली जो एक्शमपल है तफ़ किकमन करें तो पहली इसका हम बाद करें चिठ्थी इसी तरह से same functional group है लेकिल एक साइट एक carbon attached गूप की और उसले तरह ब्लाट हो जाए हो जाए तो इसको formal group भी कहते है इसको energy hydic functional group भी कहते है और इसका पहला member है और इसका पहला member है और इसका पहला member है पर एक ये hc double bond को h हो सकता है यहां पर एक तरह करना है उसलिए अची थी भी मजूद हो सकता है लेकिन एक तरह match हो जोगी है दूसरे लगजों भी कहा रहे है कि हुआराजी functional group पर वही है दूसरी तरह nitrogen भी हो सकती है उसके साथ मिठाई रूप भी हो सकता है उसके साथ और अलका रिटोस जो भी हो सकते हैं इसके साथ मिठाटे मेंजीन भी हो सकता है और इसके साथ मेंजीन के साथ एक करप जो लहा है रहे हों को क्यमें谐 आच है आपको ऊप अच ओश को करणते हैं अपना अरश नोच आपकर है रांच यहोरा ग। लदी हाइड है और यह तिनोविस ओप कहोंग और अमश्न हाल 만 तो है वर्ली हाइड है और यह blir ja आपे hydrogen भी अटेंशना है, अब ऊस्टों भी लग सकता है, यह उपी कार्प मैं करने की चाहिए, क्या अपी कार्प फी अटेंशना है जैक्स इस अच्ली गूरूप पे हमारे पास e-carp oxy Optics अब यह असल में दो तरा कॉर्प्स का कह सकते हैं कि हम्हे बना नगे मान को तो इसको को लग्तिविया जो है हम क्या जिते है कि यह कार्प उसाय बना है, जो कार्पॉकसाय ब्रोग्त है और जो फाम्लिच है जो कारपॉकसि selective assets कहला तो और इसमें भी जुके एक तरफ हमारे पास है तो wedge group attached है और उसकी तरफ लिए जो carbon है यहाँ पे hefty है तो यहाँ यह possibility है कि hydrogen भी attached है, थालिया का इंटोप भी attached है, तो इसको लियाद पे हम इसको जड़न कर सकते हैं कि for example अगर hydrogen लगा है, तो यह हमारे पास H, C, O, H और में के असर होगा, अगर वहाँ metal group लगा है तो CH3, C, O, H, S, T के असर होगा, अगर वहाँ benzene ring लगा है तो C6, H5, C, O, H, benzoic acid होगा तो in में यदि जो चीज यहाँ पे variable आ रही है, वो यह आ रही है किस दोट के साद में H है, यहाँ में से C, H3 लगा दिया है, यहाँ में पे बैंजी ring लगा दिया है, तो यह aromatic carboxy के सद हो जाएगा, manager के सद, यह जो है वो aliphatic के आप उपचे, acetic acid और similarly यह formative acid, hydrogen जो कहाँ है, तो यह cupboxylic acid है, और आगे इसके दोट के सद, पिलकुल इसी तरह से, इसी कहाँ यह derivative है कि इस OH को उड़ना के, तो उसकी जगह पे अगर अगर आपने हैं, तो यह acid का derivative के बंजार कहाँ है, और इसकी जगह हम करता है, कै यह acid, a-light है, यह吇म काथ box लिक acid है और उसके साथ, halo j यह है, वो attached, ê m's-a, which is free है, तो यहां में यह 순ग, आपनेफा याल और यहां पे कोई हेलोज इंफर्स करें, C-L attached हो यह कहना एगा Acetylchloride इसी तरह से यहां पे O-H के जगा प्रें किया, वो R अगर अटेच करते हैं, यहां एक सब्सक्राइब के साथ तो यह भी एक पॉसिबलेटी जिए है, वो हमार अपास हो साथ की और इसकी एक्जांपल अगर हम आपे लेगे, तो यह प्लेंट से यह प्लेंस की जगए है, इसके अगर C-Natch, फी ग्रुप थे हैं रहे है, वो हमार अटेच की और यह जो R है वो नथारी भी होसकता है, तो यह प्लेंट है, यह मारे पास तो इसमें यह ग्रुप जो है यह अधार के अधार के अधार भी हो सकता है तो पारी भी हो सकता है तो इनको जैनल ली जैनल है और एक लिए के देया तो यह सारे पॉसीबल फॉसे हैं जो काम थाल्पे और जैनल मदूल हो सकते हैं गरवल बॉड रॉट में